क्रिस्मस पर रिलीज होना लिफ फिल्म टाइगर जिन्दा है का ट्रेलर जारी हो गया है यह कबिर खान दोरा निर्देशित फिल्म एक था टाइगर का सीक्वल है कबिर के मुताबिक उन्हें अपनी फिल्म एक था टाइगर पसंद नहीं है क्योंकि उसकी मेकिंग के दोरान उन्हें कई समझोते करने पड़े थे भले ही वो फिल्म ब्लॉक्बस्टर हो गई हो लेकिन उन्होंने कई गलतिया की थी शायद इसी कारण उन्होंने सीक्वल का निर्देशन नहीं किया और सुल्तान वाले अली अब्बास जफर को यह फिल्म करने को मिल गई टाइगर जिन्दा है कि ट्रेलर में पूरी कहानी को खोल के सामने रख दिया गया है इराक में फसी नर्सों को बचाने का मिशन टाइगर को मिलता है सारा खेल इस बात पर निर्वर है कि टाइगर इस मिशन को अंजाम कैसे देता है क्या इस मिशन में रोमान चोगा यह निर्देशक के पस्तूती करन पर निर्वर करता है इस मिशन को रोमान चक बनाने के लिए आदूनिक हतियारों पर खासा फोकस किया गया है मशिन गन, गोलियां, हेलिकॉप्टर, विदेशी लोकेशन्स के सहरे सलमान को हीरो गिरी दिखाने का भर्पुर उसर फिल्म में दिया गया है यह बात ट्रेलर में साफ नज़राती है अरसे बाद सलमान खान एक्शन करते नज़राएंगे और फिल्म का यूएस की एक्शन है ट्रेलर देख समझाता है कि एक्शन दर्शकों को रोमान चित करने बाला है ट्रेलर धमाकेदार है तैसी फिल्म देखने दर्शक जा रहे हैं उन्हें पहले से ही मानसिक रूप से तयार करता है कहते हैं कि फर्स्ट इंप्रेशन इस लास्ट इंप्रेशन वो टाइगर जिन्दा है का ट्रेलर पहली बार में ही प्रभावित करता है सलमान की पिछले फिल्म टूबलाइट भले ही असफल हो गई हो लेकिन इस से उनके स्टारडम पर कोई आर्च नहीं आई है टाइगर जिन्दा है धमाकेदार उपनिंग करेगी यह बात ट्रेलर ने तै कर दी है